इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं रूल बेस्छ अइक्सपर्ड सिस्टम के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं रूल बेस्ट सिस्टम के अंतरगर सबसे पहले हम सबसे पहले मैं आपको बताओंगा What is knowledge रूल बेस्ट अइक्सपर्ड सिस्टम में knowledge एक तरीके का theoretical या फिर practical या फिर practical दोनों तरह का क्या हो सकता है understanding हो सकता है theoretical या practical दोनों तरह का क्या हो सकता है understanding हो सकता है किसी भी particular subject का हो सकता है या फिर किसी भी particular domain का भी हो सकता है किसी भी particular domain से भी related हो सकता है आपका knowledge तो यह knowledge का पहला definition है, पहले define करने का तरीका है, knowledge को हम एक और तरीके से define कर सकते हैं, knowledge एक तरीके का sum भी हो सकता है, knowledge एक तरीके का sum भी हो सकता है, अब ये जो सम होगा या किस तरह का होगा सम कुछ इस तरीके का होगा कि कौन सा currently known है कौन सा currently known है यानि कि क्या आप currently जानते है ये भी आपका एक तरह का knowledge हो सकता है और apparently knowledge को हम as define कर सकते है as a power apparently knowledge को हम define कर सकते है as a power तो ये तो हमने knowledge का definition दे दिया अब यदि हम बात करें experts यदि हम बात करें experts तो expert हम किन को कहेंगे expert हम उन्हें कहेंगे जो possesses करेंगे जो possesses करेंगे किसे possesses करेंगे knowledge को ऐसे persons जो knowledge को possesses करेंगे उन्हें कहेंगे हम expert तो ये तो हो गया expert इसके बाद एक और word आता है जो कहलाता है domain expert जो कहलाता है आपका domain expert यदि हम consider करते हैं कि domain expert किस तरह कि परसन हो सकते हैं एक person को हम domain expert कर सकते हैं यदि ही या शी जो भी है जो भी person है उसे क्या हो deep knowledge हो उसे deep knowledge हो अब ये जो deep knowledge हो किस तरह की कर deep knowledge होना चाहिए particular person को rules के साथ facts के भी rules के साथ facts के भी यदि deep knowledge हो तो उस person को हम कह सकते हैं knowledge expert और इसके साथ साथ practical experience भी होना चाहिए के साथ साथ practical experience भी होना चाहिए तब particular person कहलाएगा domain expert यदि हम बात करें domain area के बारे में यदि हम बात करें domain area के बारे में तो domain area क्या हो सकता है limited हो सकता है domain area क्या हो सकता है limited हो सकता है in general आप यह कर सकते हैं कि जो expert है in general आप यह कर सकते हैं कि जो expert है वो एक skillful person है वो क्या है एक skillful person है जो ऐसी चीजों को कर सकता है जो ऐसी चीजों को कर सकता है जिनको दूसरे लोग नहीं कर सकते वो कहलाएगा आपका expert तो यह अभी हमने कुछ आपको definition दिये कुछ terms के बारे में आपको बताया इसके बाद हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हम आपको यह बताना चाहेंगे कि जो human mental process है जो human mental process है वो internal है और internal है और इसे यदि आप as a यदि आप human mental process को as a algorithm as a algorithm represent तरना चाहेंगे तो यह क्या हो जाएगा यह बहुती complex हो सकता है यह क्या हो सकता है बहुती complex हो सकता है फिर भी फिर भी यदि बहुत सारे experts जो हैं वो इस बात के लिए capable हैं फिर भी बहुत सारे जो experts हैं बहुत सारे जो experts हैं वो इस बात के लिए capable हैं कि वो express कर सकते हैं कि वो express कर सकते हैं अपने knowledge को express कर सकते हैं knowledge को अपने knowledge को किस के form में rules के form में express कर सकते हैं यदि कोई expert अपने knowledge को rules के form में express कर रहा है तो वो किस motive से express करेगा वो express करेगा problem solving के motive से वो express करेगा problem solving के motive से क्या करेगा express करेगा जैसे कि हम अभी हम आपको एक example बताएंगे rules का suppose if traffic light मान लिजे traffic light if traffic light मान लिजे green है traffic light मान लिजे क्या है green है तो हमारा जो देन वाला पार्ट है याने की देन तो इसके देन से जो हमारा action है देन से जो हमारा action है वो क्या होना चाहिए वो होगा go वो होगा go अब यदि जो traffic light मान लिजे red है यदि traffic light मान लिजे जी क्या है रेड हैं तो दैन से जो हमारा action निकलेगा वो क्या निकलेगा वो निकलेगा, STOP वो क्या निकलेगा वो होगा निकल ŞAH का वा इस वीडियो में वस इतना ही. नेक्ट्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे Rules as a Knowledge representation टेंक के बारे में. Thank You!